Hello guys, here is BPS Chauhan. I hope आपका JEE की Preparation अच्छी चल रही होगी और अब मात्र जब 16 डेज बाकी रह जाते हैं तो मैं 14 इंपॉर्टेंट टिप्स एंड पॉइंट्स लेके आया हूं और वो पॉइंट्स इन 16 डेज में ही कंसिडर होते हैं, तो वो हम वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। उनको आप चेक कीजिए, दैट कुछ पॉइंट्स हो सकता है कि आप कंसिडर कर रहे हो ना कर रहे हो। सो क्विकली हम उन 14 पॉइंट्स को चेक करते हैं कि वो पॉइंट्स क्या हैं। The point number one guys, you have to create exactly exam like situation. ये तीन घंटे का जो पेपर आपको नाइन टू ट्वेल्व देना है, तो नाइन टू ट्वेल्व उसी टाइम में आप ऐसा करेंगे कि बिल्कुल Exam लाइक एग्जामिनेशन हॉल में जिस तरह का सिचुएशन होता है वही क्रिएट करेंगे, बाकायदा टाइमर स्टार्ट करके, और एक पेपर Mock Test तीन घंटे का आपको देना है। So this this will make your practice. Point number two guys, daily target आपको क्या अचीव करना है उसकी एक लॉग बुक आप बना के रख लीजिए कि आज मुझे ये ये जो है टारगेट मेरा रहने वाला है, और उसको आप अगर सुबह उठते ही दो मिनट में लिख लेते हैं और उसको नाइट तक आप पूरा वर्कआउट कर लेते हैं, सो वो आपके लिए बहुत बड़ा सेटिस्फाइंग पॉइंट होगा। पॉइंट नंबर थ्री गाइस, अब बिल्कुल भी कोई भी नोट्स पीडीएफ एक्सटर्नली आप इंपोर्ट मत कीजिए। आपके पास जो अपने पीडीएफ हैं, नोट्स हैं, खाली उन्हीं को, जो बुक्स हैं जिनको आप अब तक जो है सिलेक्शन में लेके आए, तो अब कोई नई बुक हाथ में नहीं लेनी है। स्ट्रिक्टली जो भी कंटेंट है एग्जैक्टली उसी को आपको फॉलो करना है, नया कंटेंट बिल्कुल नहीं लेना। पॉइंट नंबर फोर गाइस, अब किसी भी प्रकार से कोई शॉर्ट नोट्स या कुछ भी राइटिंग वर्क नया कुछ क्रिएट करने की कोशिश नहीं करनी है। अगर कोई चैप्टर आपका अनप्रिपेयर्ड भी है तो अब आप उसको बिल्कुल छोड़ दीजिए, क्योंकि अब मात्र पंद्रह दिन बाकी हैं। तो ऐसे केस में नए कुछ शॉर्ट नोट्स जल्दी जल्दी बनाने की कोशिश करना वो बहुत ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट करने वाला है। पॉइंट नंबर फाइव गाइस, आपको अपनी जो लॉगबुक आप बनाओगे उसमें आप ये चीज़ लिख लीजिए क्लियरली कि किस पार्ट को आपको आज सीखना है, किन चीज़ों की Preparation करनी है, प्रैक्टिस करनी है और किस चीज़ का आपको Test देना है। तो ये तीन पार्ट्स सेपरेटली क्लियरली डिवाइड होने चाहिए, जिसमें पता लगे कि आज मुझे खाली ये वाला Test देना है, इसका Preparation होगा और ये चीज़ मुझे आज सीखनी है। पॉइंट नंबर सिक्स गाइस, बिल्कुल जिस तरह से स्पोर्ट्समैन स्पिरिट होती है कि आप जब डेली Test आप दे रहे हैं तो उस Test की कितनी आपकी Accuracy है, कितना आपको Result मिला, उसका भी आप एक लॉग बुक बना के रखिए कि मेरा डेली जो परफॉर्मेंस है वो किस तरह से जा रही है। अगर आप वो चीज़ को देखते हैं कि डे बाय डे वो इम्प्रूव हो रही है तो that will be the confidence point for you. आपको मालूम चलेगा कि जो मेरा डेली का जो वर्कआउट है, एग्ज़ाम जो मैं दे रहा हूँ, डेली Mock Test दे रहा हूँ, तो वो किस तरह से डे बाय डे इम्प्रूव हो रहा है। ठीक है, वो लॉगबुक बनाना बहुत ज़रूरी है। वो आपको बताएगा कि आपको इम्प्रूवमेंट की ज़रूरी है, आपको टाइम बढ़ाना ज़रूरी है, या हो सकता है कि you are solving the question slow. तो बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर, अगर वो आप पूरा लॉगबुक और टाइम को अगर प्रॉपरली बना के रखते हो, आपका रिजल्ट कितना आया, मार्क्स कितने आए टेस्ट में, वो सब आप रखते हैं डिटेल्स में, तो वो आपको बिल्कुल मिरर इमेज बना के देगा, आपको सारी चीज़ें मालूम पड़ेंगी। पॉइंट नंबर सेवन गाइस, जिस भी ऑनलाइन ऐप को आप फॉलो करते हो, इसकी एनटीए अभ्यास ऐप है जो भी है, तो उससे एक बिल्कुल एग्ज़ाम में जो हमें ऑनलाइन एग्ज़ाम देना होता है तो वो टेस्ट आप नाइन टू ट्वेल्व जो मैंने टाइम बताया था, जिस टाइम में आपका एग्ज़ाम होने वाला है उसी टाइम में आप उसको सेट कीजिए, सो that आपकी डेली एक टेस्ट की Preparation हो जाए। पॉइंट नंबर एट गाइस, अब किसी तरह का क्रैश कोर्स या कोई ऑनलाइन जैसे भी आप पढ़ रहे हैं तो लास्ट टाइम में कई बार होता है कि टीचर्स इस तरह की चीज़ ले आते हैं कि भी last seven days we are final preparation के लिए हम ये कर रहे हैं, तो उन चीज़ों को आप अवॉइड अवॉइड कीजिए। रीज़न ये है कि वो जब Preparation अपने ढंग से करवाएंगे तो वहाँ पे आपको उनके अकॉर्डिंग काम करना होगा, जबकि आपको अपनी Preparation को अपनी खुद की स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग अब सेट करना है। आपको अब किसी दूसरे की स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग नहीं चलना है, नहीं किसी दूसरे स्टूडेंट फ्रेंड को चेक करना है कि वो कैसे पढ़ रहा है, या कोई टीचर भी आपको बताता है कि हम सेवन डेज़ में, लास्ट सेवन डेज़ में आपका ऐसे जो है Mega Test series करवाएंगे, कंडक्ट करेंगे, उनको आप अवॉइड कीजिए, क्योंकि यदि आपकी Preparation अगर अभी पूरी नहीं है तो ऐसे केस में जो Mega Test वगैरह देने होते हैं तो वो बेकार जाएंगे, उसका कोई आउटपुट निकल के नहीं आएगा। सो आपको अपनी स्ट्रेटेजी पे आना चाहिए। पॉइंट नंबर नाइन गाइस, जैसे जैसे एग्ज़ाम पास आता है तो थोड़ा सा हल्का सा इरिटेशन बढ़ती है, स्ट्रेस बढ़ता है, तो इस बात का ध्यान रखिए कि जो डेली वर्कआउट कर रहे हैं, डेली पढ़ाई कर रहे हैं और जो डेली नींद हो रही है आपकी, स्लीपिंग आवर्स जो हैं वो बिल्कुल बैलेंस बना रहना चाहिए। किसी दिन ऐसा नहीं कि आप बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट कर दें, पढ़ाई को बहुत ज़्यादा बढ़ा दें, नींद कम कर दोगे तो फिर अगले दिन का आउटपुट जो है डिस्टर्ब हो जाएगा। अब ये बिल्कुल स्मार्टनेस बना के रखनी है कि आप कितना इन दोनों में बैलेंस रखते हैं, क्योंकि नींद भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और पढ़ाई भी ज़रूरी है, तो इसका बैलेंस जो बन के बना के रखेगा वो स्मार्टनेस आपको मेंटेन रखनी है गाइस, वो लूज़ नहीं होने देना है। आप ऐसा मत कीजिए कि नंबर ऑफ आवर्स जो पढ़ने के बढ़ा दिए आपने और स्लीपिंग आवर्स कम कर दिए, तो वो आपके अगले दिन के शेड्यूल को डिस्टर्ब कर देगा।
पॉइंट नंबर टेन गाइस, अब बिल्कुल गर्मी का टाइम आ गया, ऐसे टाइम में आप बिल्कुल जंक फूड को बिल्कुल अवॉइड करना गाइस। जंक फूड लेने के बाद में एकदम नींद आने लगती है और वो पूरा बॉडी के सिस्टम को डिस्टर्ब कर देता है। आप बिल्कुल जूसेस पे आ जाइए, फ्रूट्स पे आ जाइए and I suggest you sugar cane juice. Sugar cane juice तो नंबर वन चीज़ जूस होती है, अगर आप वो लेते हैं तो you get the energy और पूरा रिफ्रेश हो जाते हैं। तो इन चीज़ों पे आप अपने आप को स्ट्रिक्ट कीजिए, लाइट फूड रखिए। लाइट फूड आप रखेंगे, जो भी आप टाइम इंटरवल होता है, आपको मैंने जैसे पहले भी बताया था कि आफ्टर एवरी 50 मिनट्स 5 मिनट्स का गैप देना होता है, 5 मिनट्स आपके फ्री होते हैं, तो उस टाइम में जब आप कुछ करते हैं तो यही लाइट फूड, फ्रूट्स और इनको आप यूज़ करें। पॉइंट नंबर 11, ये तो मैं बता भी चुका हूँ, वापस आ रहा है कि नया चैप्टर तो अब स्टार्ट करना ही नहीं है। अगर आपका कोई चैप्टर पेंडिंग है तो हमेशा अंदर से फीलिंग आती रहती है कि इस चैप्टर को हम पूरा कर दें, लेकिन आपको पता है कि वो एक चैप्टर को प्रिपेयर करने में बहुत टाइम जाता है, तो उस चैप्टर को अब आप जो मन में एक बात रहती है कि यार इसको भी कर डालो, है ना, लेकिन नहीं, अब उसको आप छोड़ दीजिए। उसकी बजाय अगर आपकी जो वेल प्रिपेयर्ड चैप्टर हैं उन तीन चैप्टर्स को आप रिवाइज कर सकते हैं अच्छे, उनको अच्छा पक्का कर सकते हैं, और जो अनप्रिपेयर्ड चैप्टर है अगर आपने अब तक नहीं किया उसको छोड़ दो। पॉइंट नंबर ट्वेल्व गाइस, अब कोई स्ट्रेटजी वाली जो बात है किसी टीचर से, स्टूडेंट फ्रेंड से, वो बिल्कुल डिस्कस नहीं करनी है, क्योंकि जैसे ही हम डिस्कस करेंगे तो हमें अपने ऊपर डाउट होगा कि ये जो मैं स्ट्रेटजी फॉलो कर रहा हूँ हो सकता है इसमें गलती हो, और उसकी स्ट्रेटजी आपने जैसे ही कॉपी की तो आपका जो आपका आपका खुद का जो रिदम है वो डिस्टर्ब हो जाने वाला है। इसलिए बिल्कुल आप अपने ऊपर आ जाइए, आपको पता है अच्छी तरह से कि मुझे क्या चीज़ तैयार करनी है और क्या मेरा कुछ पेंडिंग है, तो बिल्कुल उस पर आ जाइए। आप ये मत देखिए कि वो कोई फास्ट अच्छा स्टूडेंट है और वो इस तरह से वर्कआउट कर रहा है तो मैं वैसे ही करूं। लास्ट मोमेंट में किसी भी स्ट्रेटेजी में जो चेंज करना होता है वो बिल्कुल नुकसान देता है। पॉइंट नंबर थर्टीन गाइस, आप बिल्कुल अगर चाहते हैं कि बहुत आपका जो आउटपुट ज़्यादा है, पाँच छः घंटे आए, तो आफ्टर एवरी फिफ्टी मिनट्स आपको ये करना है। पचास मिनट आप पढ़ेंगे, पाँच मिनट के लिए आप जो ब्रेक लेंगे, टेन मिनट्स का टोटल ब्रेक हो जाएगा और आफ्टर टेन मिनट्स वापस आप अपनी सीट पे आ जाएंगे। तो पाँच मिनट का जो ब्रेक होगा उसमें आप आइडियल रहेंगे, ठीक है। फाइव मिनट्स में आप लाइट एक्सरसाइज कर सकते हो, या इसी बीच में जो आप कुछ मैंने बताया कि लाइट फूड है, फ्रूट है या जूस है, इस तरह की चीज़ लेके और वापस अपनी सीट पे आ जाए। लाइट फिजिकल एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है आँखों की और ये इस, इस एरिया की जो गर्दन की एक्सरसाइज है, हाथों को थोड़ा बहुत हल्का सा एक्सरसाइज करके और जब आप वापस बैठते हैं तो आप रिफ़्रेश होते हैं।
और last point guys, fourteen point कि आप अगर आपने जो नंबर ऑफ चैप्टर्स हैं लिखे हुए हैं और उसके आगे उसमें ये लिखा हुआ है कि मैंने इसको कितने रिवीजन दे दिए हैं, इसके जो पी वाई क्यूज़ हैं वो मेरे सॉल्व हैं नहीं है, इससे रिलेटेड मैंने टेस्ट दे लिया नहीं दे लिया, तो वो वो जो चार्ट है वो तुरंत आपके सामने जो है ये बता देगा कि किस चैप्टर का टेस्ट पेंडिंग है देना और किसके क्वेश्चंस नहीं किए हुए हैं, किसका अभी थ्योरी में रिवीजन जो है, नंबर ऑफ रिवीजन आपने कितने दे दिए हैं। तो if you put the one tick that is the one revision, two, uh, two ticks means two revision and three ticks means three revision। और आपको पूरा चार्ट को तुरंत देख के लॉग बुक से मालूम चल जाएगा कि अब मुझे इस इस पार्ट में, इस चैप्टर के इस सेगमेंट में इस चीज़ की बाकी रह गई है, जो जो भी चीज़ की कमी होती है आपको पता होता है, ठीक है। तो वो चार्ट को देख के तुरंत, और ये चार्ट आपको बनाना नहीं पड़ेगा, है वो बनता रहता है, खाली आप, मैंने बताया कि लॉग बुक वाला एक पार्ट रहता है, तो वो लॉग बुक जो है ऑटोमेटिक बनती रहती है। आप एक, एक उसमें मात्र दस सेकेंड लिखते हैं, जो भी चैप्टर आपने तैयार किया है, जो भी कुछ किया है, उसको वहाँ पे अपडेट कर दीजिए। तो इस इस तरह की जो प्रैक्टिस है ये आपको एक तरह से सिस्टमेटिक बनाएगी और आपका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट करेगी। अब मुझे खाली इतना इतना पार्ट करना बाकी है। तो गाइज ये पॉइंट्स थे, ये पॉइंट्स आप लास्ट फिफ्टीन डेज में आप इनको यूटिलाइज कर सकते हो। और ध्यान रखिए कि बिल्कुल अपने आप में सिमट जाना है, अब किसी स्ट्रेटजी की किसी की कॉपी करने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। अगर ऐसा आप करते हैं तो लास्ट मोमेंट पे वो आप मतलब आत्मघात करने वाली बात है कि आप अपने ऊपर स्ट्राइक कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि किसी बच्चे को ये ना पता हो कि मुझे क्या-क्या प्रिपेयर करना है, ठीक है ना। वो जो जेईई का जो एग्ज़ाम दे रहा है या बोर्ड का एग्ज़ाम दे रहा है, अब उसे सब कुछ मालूम ही है, ठीक है। लेकिन हम आ, थोड़ा सा जो हमारे में कॉन्फिडेंस की कमी होती है, इस वजह से किसी दूसरे स्टूडेंट की या टीचर की कई बार सलाह, मैं मैं मेरा कहना यह है कि हमेशा सही नहीं होता, हंड्रेड परसेंट सही नहीं होता, ठीक है ना। आपको अपने लिए अपनी सिचुएशन देखनी है कि मेरे लिए क्या चीज़ सही है, ठीक है। So all the best guys, आप इन पॉइंट्स में से जो भी आपको अच्छे लगे उनको आप इम्प्लीमेंट कीजिए और अच्छी तरह से तैयारी कीजिए।